अभी का जो माहौल है बस एक तरफा माहौल ये है कि भाई siwan से awadh bihari chaudhary जी जो है कि राजेंद्र बाबू के बाद कोई अगर कोई दूसरा व्यक्ति है जो एक संवैधानिक पद पे पहुँचे हैं तो awadh bihari chaudhary हैं। तो अभी तो इसी के खुमारी में लोग यहाँ पे हैं। यहाँ के लोग को अगर सिर्फ अध्यक्ष पद मिल गया है तो लोग इससे बहुत ज़्यादा खुश हैं। उनको इस बात का एहसास नहीं हो रहा है कि siwan में हमें और क्या चीज़ मिलनी चाहिए।
छः सात विधायक हैं, सांसद हैं, एमएलए है, एमएलसी है, कोई ऐसा नेता है जो खड़ा रहता है जमीनी स्तर?
अभी तक तो कोई नहीं खड़ा हुआ है। दो दिन पहले बड़हरिया में एक ऑकरेंस हुआ है जिसमें जो है कि हिंदू मुस्लिम का एंगल दिया गया है। उसमें क्या साजिश है क्या नहीं, वहाँ तो विधायक है ना यहाँ के बच्चा पांडे जी, उनको तो इसमें कम से कम नोटिस लेना चाहिए था। जाहिर है कि वहाँ के लोगों ने उनको वोट दिया। लगभग तीन चार रोज पहले माननीय विधायक सतदेव राम जी के यहाँ एक ऑकरेंस हुआ जिसमें नब्बे दलितों के घर को जो है आ, कि प्रशासन के द्वारा हटा दिया गया था। तो महागठबंधन में siwan में सबसे ज़्यादा माथापच्ची होगा क्योंकि बहुत सारे प्रत्याशी हैं उसमें। राजद के पहले से कई प्रत्याशी हैं, उसके बाद जो लोग पहले से चुनाव लड़े हैं उनकी दावेदारी रहेगी। कई लोग बीच में आकर के फेसबुक के जरिए जो है कि अपने आप को प्रचार प्रसार किए हैं, उनकी भी दावेदारी होगी। जिस जगह पे इंजीनियरिंग कॉलेज खुला हुआ है उस जगह पे कभी सूता फैक्ट्री हुआ करता था जिसमें लगभग दो सौ लगभग बारह सौ परिवार जीता था। siwan के लोगों की जो उम्मीदें थीं, हमको लग रहा है कि वो उम्मीदें सिर्फ उम्मीदें रह जाएंगी। तो चीनी फैक्ट्री था, दो दो यहाँ पे मिलता आपको, दोनों बर्बाद हो गए, ईंट तक लोग नोच ले गए हैं, सिर्फ एक लोहा बचा हुआ है। हमको लग रहा है कि वही लगभग बीस पच्चीस क्विंटल का होगा, इसीलिए हालांकि उसको भी लोग मतलब अरी से काटने के चक्कर में है, थोड़ा मोड़ा काट लिए हैं, वो भारी है इसीलिए वो पड़ा हुआ है। जो चीज़ें siwan में हैं अगर उसका सही तरीके से इस्तेमाल किया गया होता तो siwan आज पूरे बिहार का एक नंबर स्थान रखने वाला जिला होता।
नमस्कार, मेरा नाम कैफ है, आप The Activist देख रहे हैं। देखिए अभी हम siwan पहुंचे हुए हैं और siwan में जानेंगे कि महागठबंधन की जो सरकार बनी है इसका क्या असर होने वाला है। और नीतीश कुमार एक नए मुहिम पर निकले हुए हैं, देश में जितने भी विपक्षी दल हैं उनको एकजुट कर रहे हैं, तो इसका असर siwan में मोटा मोटी क्या है। अब जो लोग ग्राउंड पे रहते हैं, जो लोग रिपोर्टिंग यहाँ करते हैं, उनको अच्छे तरीके से सबका माहौल और सबका मिजाज पता चलते रहता है। तो हमारे साथ siwan के निजी चैनल के पत्रकार कौसर अली साहब हैं, इनसे बात करेंगे कि अभी चल क्या रहा है siwan में, लोग क्या सोच रहे हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी और बहुत बहुत स्वागत आपका भी।
क्या चल रहा है siwan में, महागठबंधन की सरकार और आपके siwan से विधानसभा के अध्यक्ष है, विधानसभा के जो अध्यक्ष बने awadh bihari chaudhary जी, इनको लेकर के लोग क्या सोच रहे हैं, क्या माहौल है?
देखिए कैफ जी, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आप जिस जगह पे बैठे हैं ये जियाए गांव है, ठीक है, और ये सदर विधायक awadh bihari chaudhary का पैतृक यहाँ उनका घर है, ये उनका चूँकि यही जन्म स्थान है उनका। और siwan ही के, siwan के लोगों के लिए गर्व की बात है कि एक ऐसा व्यक्ति जो कि जियाए गांव से जिनका जन्म हुआ और आज वो बिहार विधानसभा के अध्यक्ष बने हुए हैं। और दूसरा सवाल आपने जो पूछा कि यहाँ महागठबंधन को लेकर के क्या चल रहा है कुछ, तो देखिए siwan की जो राजनीति है वो कभी ना, मतलब आप लोगों ने देखा होगा कि हमेशा जो है कि बिहार की पूरी राजनीति को प्रभावित करता है।
जब हम लोग भी ग्रास लेवल पे जाते हैं काम करने के लिए, ग्राउंड लेवल पे काम करते हैं, जब लोगों से बात करते हैं तो लोग हालाँकि बहुत सारी चीज़ें नहीं बता पाते हैं। अभी का जो माहौल है बस एक तरफा माहौल ये है कि भाई siwan से awadh bihari chaudhary जी जो है कि राजेंद्र बाबू के बाद कोई अगर कोई दूसरा व्यक्ति है जो एक संवैधानिक पद पे पहुँचे हैं तो awadh bihari chaudhary हैं। तो अभी तो इसी के खुमारी में लोग यहाँ पे हैं। आ, बाकी अगर गठबंधन के बारे में बात की जाए तो अभी किसी का ध्यान उस तरफ नहीं है। आ, इसमें ध्यान कम से कम ये होनी चाहिए लोगों को कि siwan एक ऐसा पोटेंशियल जगह है जहाँ की राजनीति हमेशा पूरे बिहार को प्रभावित करती है। अभी महागठबंधन की जो सरकार बनी है, इस सरकार में अगर सबसे ज़्यादा मजबूत अगर कोई क्षेत्र है तो siwan है। यहाँ लगभग छः विधायक आते हैं, जिसमें दो आपको सीपीआई माले से हैं और उसके बाद बाकी जो है कि राजद से हैं।
छह विधायक मतलब महागठबंधन से आठ विधायक की सीट सीट है, विधानसभा की आठ सीट है, उसमें उसमें छह महा ये महागठबंधन के पास है।
आठ सीटें महाराजगंज को मिला जी जी, महाराजगंज को अगर मिला देते हैं तो आठ विधानसभा यहाँ होता है। तो आठ विधानसभा में दो मान के चलिए कि एक तो गोरिया कोठी में जहाँ से देवेशकांत सिंह जी हैं जो कि एमएलए हैं, और गोरिया कोठी और उसके बाद आप ये क्या कहते हैं कि दुरौंधा चले जाइए तो वहाँ व्यास सिंह जी हैं। बाकी तो छः पे तो लगभग महागठबंधन है, एक कांग्रेस है, बाकी राजद है और सीपीआई वगैरह है। तो अगर कुल मिला के देखें तो महागठबंधन सबसे मजबूत है यहाँ पे। दूसरी चीज़ है कि यहाँ का भी सांसद है, जो वर्तमान सांसद हैं हमारी kawita singh जी, वो यहीं के सांसद हैं, तो महागठबंधन में है, जेडीयू के हैं तो भाई महागठबंधन के हो गए। तीसरी अगर हम बात करें तो अभी एमएलसी जो यहाँ पे चुने गए हैं जायसवाल जी, तो वो भी siwan ही से हैं, राजद समर्थित उम्मीदवार थे वो। और उसके बाद अगर हम देखें तो नगर अ, क्या कहते हैं कि जिला परिषद के मामले में बात करें तो जिला परिषद की जो अभी अध्यक्षा हैं वो भी जेडीयू से हैं। तो यानी कुल मिला के अगर देखा जाए तो पूरे बिहार में अ, siwan एक ऐसा जगह है जहां महागठबंधन बहुत मजबूत स्थिति में है। लेकिन यहाँ का एक अजीब एक मामला हम लोग देखते हैं, चूँकि आप लोग भी जब ग्राउंड लेवल पर जाते होंगे, चूँकि आप भी siwan के रहने वाले हैं, तो यहाँ हम एक चीज़ देख रहे हैं कि यहाँ के लोग को अ, अगर सिर्फ अ, अध्यक्ष पद मिल गया है तो लोग इससे बहुत ज़्यादा खुश हैं। उनको इस बात का एहसास नहीं हो रहा है कि siwan में हमें और क्या चीज़ मिलनी चाहिए जो यहाँ के लोगों को अधिकार था। आते होंगे शहर में एंट्री करते होंगे तो सिसवन ढाला पड़ता है, जिसे हम लोग सिसवन ढाला ही कहते हैं। इतना बड़ा मतलब अभी मुद्दा हुआ है siwan का, मतलब इतना बड़ा मुद्दा कि अब आपसे हम बता नहीं सकते हैं। आप अगर आते होंगे तो आप यकीन मानिए कि वहाँ अगर आपका दस मिनट का काम है siwan में, जिसके लिए आप घर से चले आते हैं, लेकिन वहाँ आने के बाद काम आपका दस मिनट में हो, दस घंटे में हो, इसकी कोई गारंटी नहीं होती।
हम आते हैं समस्या पर आएंगे, लेकिन राजनीतिक व्यू से हम समझना चाह रहे थे कि जिस तरीके से जो बयानबाजी थी पाकिस्तान भेजने से लेकर के, हिजे एक तरफ बोल रहे थे, ajay singh का बयान था कि एक तरफ है भगवादारी, भगवादारी की बहू, एक तरफ है क्या बोलते हैं हिजाब वाली, ऐसा बयान था। तो इस पे लोग जो है कि गठबंधन को एक्सेप्ट कर पाएंगे आने वाले चुनाव में, या इसका असर, इसका विरोध दिखेगा लोगों में, इस पे क्या?
देखिए ये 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 सारी चीज़ें हैं ना, देखिए अब एक जो मतलब मैच्योर लोग होते हैं, चूँकि हम लोग जब एक पत्रकारिता की नज़र से देखते हैं ना तो हमें थोड़ा सा हंसी आता है।
हँसी इस बात में आता है कि भाई एक जुमला जो आपने छोड़ दिया और एक पूरे समाज को आपने कहीं ना कहीं उसको गुस्सा दिला दिया आपने, और वो उस गुस्से में एक तरह पोलराइज हो जाता है।
बाद में जब अजान वाली विवाद आ रही थी तो उसमें बोले कि पाकिस्तान में अजान होता है, ajay singh का ऐसा बयान था।
हाँ, फिर उन्होंने उसका डिनाई किया, उन्होंने शायद किसी चैनल से कहा था कि नहीं आ, कहीं ना कहीं मीडिया ने इसको तोड़ मरोड़ करके पेश किया। सवाल है कि एक बड़ा सॉफ्ट टारगेट होते हैं हम लोग, मीडिया वाले बहुत सॉफ्ट टारगेट होते हैं कि किसी भी बात को आप कह दीजिए और जब मामला विवाद में आ जाता है, कंट्रोवर्सी जिससे हो जाती है, तो उसको क्या ये लोग कहते हैं कि हमने ऐसा कहा ही नहीं है, आप लोगों ने इसको तोड़ मरोड़ कर कर दिया। बहरहाल बात आपने जो पूछा है कि नकाब की बात थी और उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान भेज देने की बात, तो ये ठीक उसी तरीके से साबित हुआ कि जैसे एनडीए सरकार ने, खास करके मोदी सरकार ने कहा था कि हम पंद्रह पंद्रह लाख जो है कि लोगों के अकाउंट में पैसा भेजेंगे, ठीक उसी तरीके से ये भी जुमला साबित हुआ।
राजद के साथ जो है मुस्लिम समाज सीधा सीधा कह दे तो उसको संख्या ज़्यादा है और उस पर लगातार ajay singh का जो कटाक्ष रहा, जो बयानबाजी रहा, अब इसको भूल करके लोग आने वाले चुनाव में, क्योंकि नीतीश कुमार भी एक मुहिम पर निकल चुके हैं और लगातार मुसलमान हर बिहारी चाहता है कि बिहार का प्रधानमंत्री बने, तो इसको लोग एक्सेप्ट कर पाएंगे आने वाले चुनाव में या फिर इसका कुछ siwan में असर होगा, क्या होगा इसका?
देखिए, असर जहां तक बात है कि अभी तो ये क्लियर ही नहीं हुआ है कि फिर से ajay singh को या फिर किसी को मतलब प्रत्याशी, चूंकि अभी तो महागठबंधन हुआ है, तो आपको हम बता दें तो महागठबंधन में siwan में सबसे ज़्यादा माथापच्ची होगा, चूंकि बहुत सारे प्रत्याशी हैं उसमें, राजद के पहले से कई प्रत्याशी हैं, उसके बाद जो लोग पहले से चुनाव लड़े हैं उनकी दावेदारी रहेगी, कई लोग बीच में आकर के फेसबुक के जरिए जो है कि अपने आप को प्रचार प्रसार किए हैं, उनकी भी दावेदारी होगी। उसके बाद आपको एनडीए में जो सॉरी जो जेडीयू के लोग हैं, वर्तमान जो सांसद हैं, या फिर और आपको सीपीआई माले हो गया, तो कुल मिलाकर के तो सभी की बात है ना। तो इतना आसान नहीं रह जाएगा कि जिस तरीके से आप पूछ रहे हैं कि ajay singh के लिए मतलब क्या होगा उस वक्त, तो अभी तो ये सोचने का मौका ही नहीं, अभी तो वो कैंडिडेट होंगे नहीं होंगे, महागठबंधन में क्या होगा, बहुत सारी चीज़ें अभी तो सामने आएगा। तो इसलिए अभी ये कहना बहुत जल्दबाजी होगा कि उनको लोग क्या सोचेंगे या उनके बारे में लोग क्या कहेंगे।
अच्छा, अभी सीपीआईएमएल की बात कर रहे थे, सीपीआईएमएल सरकार में शामिल नहीं हुई और उनके दो विधायक हैं siwan में, लगातार वो जन मुद्दों को लेकर के सड़कों पर रहती है, अगजनी सड़क पे अगजनी तो नहीं कहेंगे लेकिन प्रोटेस्ट लगातार करते रहती है। तो क्या लग रहा है कि आने वाले समय में ये लोग क्या कुछ अलग अपना सोच रहे हैं, विचार क्या मिल रहा है आपको, क्योंकि ग्राउंड पे देखे होंगे ये लोग का क्या सोच है, क्यों से ये लोग, कुछ पता चला कि क्यों शामिल नहीं हो पाए?
देखिए, अभी हम देखे रहे थे कि लगभग तीन चार रोज़ पहले माननीय विधायक सतदेव राम जी के यहाँ एक ऑकरेंस हुआ, जिसमें नब्बे दलितों के घर को जो है कि प्रशासन के द्वारा हटा दिया गया था। अभी तीन चार रोज़ पहले की खबर है ये। तो उसमें माननीय जो वहाँ के विधायक महोदय, उन्होंने कहा कि ये प्रशासन की गलत नीतियों का नतीजा है। चूँकि प्रशासन से जब उन लोगों ने बात किया तो शायद कि प्रशासन इस बात का हवाला दे रही थी कि वो गवर्नमेंट की ज़मीन है। तो सवाल उठता है कि आप अगर सरकार में हैं या सरकार का सहयोग कर रहे हैं तो ये राजनीति जो हो रहा है ना, मान लेते हैं कि जिसका घर उजड़ गया तो अब आप उसके लिए ज़मीन की बात कर रहे हैं, पहले उसको जगह तो छत तो दीजिए आप। अगर आप दलितों के नेता हैं, दलित या फिर पिछड़ों के नेता हैं, तो सबसे पहले उसको ज़रूरत है कि उसको छत मिले। दूसरी चीज़ है कि आखिर वो छत अभी क्यों उजाड़ा गया? इतने दिनों से अगर देखा जाए तो सदैव माननीय सदैव राम जी जो कि दूसरा या तीसरा टर्म वो विधायक चुने गए हैं, और उन लोगों की अगर सरकार में या उन लोगों के मतलब विधायक रहते हुए और दलितों की अगर ये हालात है तो सवाल है कि फिर दलित जाए तो जाए कहाँ, या मुसलमान जाए तो जाए कहाँ, या पिछड़ा जाए तो जाए कहाँ। हम तो इसीलिए ना वोट देते हैं किसी अपने को कि भाई चलो वो हम मुसलमान हैं या हम दलित हैं या हम पिछड़े हैं तो हमारा सोचेगा। लेकिन अगर हमारे साथ भी सियासत हमारे ही लोग कर दें तो फिर हम कहाँ जाएंगे? यही चीज़ वहाँ साबित हो रहा है। और आपने एक सवाल पूछा कि फिर ये लोग सरकार में शामिल नहीं हुए, तो देखिए सरकार में शामिल हो या ना हो, लेकिन जिम्मेवारी इनकी उतनी ही बनती है। आप अगर उन दलितों के घर को उजाड़ दिया गया और आप कह रहे हैं कि नीतीश कुमार की गलत नीतियों का नतीजा है, तो सवाल है कि आप इस चीज़ को मीडिया में क्यों लेके आ रहे हैं? इसको सदन में उठाना चाहिए ना आपको। इससे तो सवाल आपको नीतीश कुमार जी से पूछना चाहिए कि आप ही के राज में हम आपके सहयोगी हैं, ठीक है हम सरकार में शामिल नहीं हैं, लेकिन सहयोगी तो हैं आपके, सहयोगी तो हैं ना आपके। तो जब सहयोगी हैं तो फिर हमारे जो वोटर हैं, जो हमारे सहयोगी हैं, जिनके बलबूते पे हम चुन करके सदन में जाते हैं, उनका हालात इस तरह से क्यों है? एक दिन में तो हुआ नहीं होगा। जाहिर है कि जो दलित, जो दबे कुचले लोग हैं, उनके सिलसिला चला आ रहा है। हमको लगता है कि इंदिरा गांधी के समय में एक बात कहा जाता था कि गरीबी को ख़त्म किया जाएगा, और गरीबी को ख़त्म करते करते इन लोगों ने गरीबों को ही ख़त्म कर दिया। दूसरी जो चीज़ें इसमें आती है कि आज भी गरीबों के बारे में बात की जाती है, लेकिन उसके बाद भी गरीबी दूर नहीं हो रहा है। तो ये तो या तो इच्छा शक्ति की कमी है या फिर सिर्फ सियासत हो रहा है, या सियासत ये नेता करें, दलित के नेता करें, मुस्लिम के नेता करें, लेकिन ये सियासत हम ही लोगों के साथ होता है।
दलित और पिछड़े के साथ।
बिल्कुल हमारे ही नेता हमारे साथ करते हैं। हम एक बात आपसे पूछते हैं कि अगर आज जैसे कि बहुत सारे ऐसी घटना हो जाती है, किसी माइनॉरिटी के साथ हो जाता है या फिर किसी दलित के साथ हो जाता है, तो उतना पुख्ता तौर पे या उतनी मजबूती के तौर पे हमारे दलित के नेता ही क्यों नहीं उठा पाते हैं? चलिए हम मतलब जो फॉरवर्ड ग्रेड के लोग हैं उनके बारे में नहीं बात कर सकते, वो नहीं उठा सकते हमारे मुद्दों को। जो हम जिनको चुन के भेजते हैं वो तो उठा सकते हैं ना। आपका एक छोटा सा हम एग्जाम्पल दे रहे हैं। दो दिन पहले बड़हरिया में एक ऑकरेंस हुआ है जिसमें जो है कि हिंदू मुस्लिम का एंगल दिया गया है। उसमें क्या साजिश है क्या नहीं, वहाँ तो विधायक है ना यहाँ के बच्चा पांडे जी, उनको तो इसमें कम से कम नोटिस लेना चाहिए था। जाहिर है कि वहाँ के लोगों ने उनको वोट दिया, सिर्फ अपनी सुरक्षा के लिए नहीं दिया था, बल्कि बहुत सारी चीज़ें सोच करके दिया जाता है। और अगर उनके राज्य में, उनके अगर क्षेत्र में अगर इस तरीके का बात आता है और वो लोग खामोश रहते हैं, तो इसका मतलब कि खाली सियासत हो रहा है इन लोगों के साथ। तो फिर ये तबका कहाँ जाएगा, इसको जरा सोचिए आप।
कौन नेता है जो siwan में आम लोगों के साथ खड़ा रहता है हमेशा से?
यही तो दुर्भाग्य है ना सर कि हम तो हम आपसे यही बात तो कह रहे हैं ना कि हम नेता के जो चुनते हैं ये सोच कर के मेरे साथ रहेगा, लेकिन जब
siwan में महागठबंधन की सरकार है ना, लेकिन आप बता रहे हैं कि दलितों पर अत्याचार होता है तो कोई नहीं बोलता है। अभी बड़हरिया का जिक्र कर रहे हैं जहाँ पर हिंदू मुस्लिम होना नहीं चाहिए था लेकिन हुआ, तो उसमें कोई ऐसा नेता जो है वो महागठबंधन के लोगों के साथ कौन खड़ा रहता है? छः सात विधायक हैं, सांसद हैं, एमएलए है, एमएलसी है, कोई ऐसा नेता है जो खड़ा रहता है जमीनी स्तर
अभी तक तो कोई नहीं खड़ा हुआ है, अभी तक तो कोई नहीं खड़ा हुआ है, जबकि खड़ा होना चाहिए ना। प्रशासन के बारे में भी कहा जा रहा है कि प्रशासन, अभी कल हम देख रहे थे कि एक बीजेपी के नेता हैं जो कह रहे हैं कि प्रशासन भी दबाव में काम कर रही है। तो सवाल है कि अब यहाँ ना तो प्रशासन आगे कर आ सकती है, ना कोई नेता आगे आ सकते हैं, तो फिर इस हालात को संभालने के लिए करेगा कौन? आखिर कुछ तो आना चाहिए ना आगे। अगर किसी के साथ कोई ऑकरेंस होता है तब भी कोई खामोश रहेगा, और अगर प्रशासन तो चूंकि दोनों तरफ से, जैसे मीडिया की बात आती है, मीडिया के साथ भी लोग ऐसे ही कह देते हैं कि अगर उनका ट्रोल हो गया तो क्या मीडिया दोष है, अगर कहीं सर, प्रशासन चूक जाती है तो क्या सरकार की दोष है। तो सवाल है कि इस जगह पे अगर हम जिम्मेवार हैं तो जिम्मेवारी हमको उठाना चाहिए ना जी।
जिम्मेदारी लेने के लिए कोई तैयार नहीं।
कहाँ कोई तैयार है, तभी तो ऐसा मामला बढ़ रहा है। अगर प्रशासन अगर अपने स्तर कोई काम कर दे रही है, अगर थोड़ा धीमा हो जा रहा है तो फिर तो ट्रोल वाली बात आ रही है ना।
ये
कोई जिम्मेवारी ले कहाँ रहा है? कल से इनका, इन लोगों का तो बयान आना चाहिए था ना, या इससे पहले जो क्या कहते हैं आपको सतदेव राम जी के जो एरिया में हुआ था उनका भी तो बयान आना चाहिए था।
किसी ने शांति के लिए भी अपील नहीं किया कि शांति बनाए।
फिलहाल तो अभी हमने नहीं देखा है। प्रशासन शांति की अपील कर रही है, कल वहाँ बैठक भी हुआ था, आ, उसके बाद मामला तो खैर अब ठीक है, होना चाहिए।
अब उम्मीद क्या है siwan को, क्योंकि सरकार बन गई है महागठबंधन के, यहाँ पर बहुत अधिक सीटें हैं, siwan के लोगों को क्या उम्मीद है?
देखिए, siwan के लोगों की जो उम्मीदें थी, आ, हमको लग रहा है कि वो उम्मीदें सिर्फ उम्मीदें रह जाएंगी, जैसा हम मतलब हम लोग देखते हैं। सवाल है कि यहाँ जो डेवलपमेंट की बात होनी चाहिए, जिस तरह से विकास की बात होनी चाहिए, जो यहाँ पोटेंशियल है उसको समझना चाहिए, तो सिर्फ और सिर्फ काम हवा हवाई हो रहा है। सच्चाई यही है। आपने देखा होगा कि लगभग छः सात महीना पहले siwan का दाहा नदी पुल जो कि टूट गया था, उसको लेकर के लगातार हम, चूंकि मेरी अपनी चैनल, उसको लगातार एक कैंपेनिंग के रूप में लिया। बहुत सारे लोगों ने ट्रोल किया कि सिर्फ आपको एक वही मुद्दा मिल रहा है, वही खबर मिल रहा है, लेकिन खैर सात महीने के बाद उसका जो मरम्मत हुआ, लोग उसको आ जा रहे हैं। तो वो चीज़ें एक बताइए कि हम मुहिम चलाएंगे तभी हो पाएगा। क्या हमारे जनप्रतिनिधि नहीं देख रहे हैं उस चीज़ को? जो नेता उस तरफ जाते रहते हैं वो भी आप समझ लीजिए कि आईबी के बगल में है वो, जहाँ पे बड़े-बड़े पटना से नेता आते हैं, अधिकारी आते हैं, बड़े-बड़े मतलब अगर देखा जाए तो नेता सांसद महोदय लोग आकर के उसी आईबी में रुकते हैं। जो दो मिनट का रास्ता था वो आधा घंटा तय करके आते थे, तो क्या उनको नजर नहीं आता था? तो सवाल है कि विकास की बातें सिर्फ हम सोच सकते हैं, अब धरातल पे कितना उतर रहा है ये तो आप खुद समझ रहे हैं, चूंकि आप भी पत्रकार हैं, हम भी पत्रकार हैं, तो हम लोग अगर ज़्यादा कुछ बोल देंगे तो वही होता है कि फिर हम लोग ट्रोल होने लगते हैं। लेकिन सवाल है कि जितनी सिस्टम को डेवलपमेंट होना चाहिए, जो विकास होना चाहिए, उस विकास के पैमाने पे एक जो आम आदमी का जो मतलब पैमाना होता है, उस पर शायद कि सब लोग उतना खरे नहीं उतर पा रहे हैं।
लेकिन अभी इंजीनियरिंग कॉलेज बन रहा है, सदर अस्पताल में भी कुछ काम चल रहा है, तो ये इसको किस रूप में देखें?
आपने जो बात कहा कि सूता फैक्ट्री बन रही है, देखिए ये इंजीनियरिंग कॉलेज आज न खुला है जी, अच्छा, आप इंजीनियरिंग कॉलेज यहाँ दे दीजिए, पहले से भी कई कॉलेजेस थे यहाँ पे, आ, मेडिकल कॉलेज भी shahabuddin साहब ने यहाँ पे डाला था, इंजीनियरिंग कॉलेज भी डाला था।
इंजीनियरिंग कॉलेज,
सारा चीज़ ठीक है, अब आएगा और अभी अभी जो कि ओपनिंग हो रहा है। लेकिन एक बात बताइए कि जो मूल मुद्दा है रोजगार का, आपको हम बता दें तो जिस जगह पे इंजीनियरिंग कॉलेज खुला हुआ है उस जगह पे कभी सूता फैक्ट्री हुआ करता था, जिसमें लगभग दो सौ लगभग बारह सौ परिवार जीता था, खाते पीते लोग बारह सौ परिवार।
बारह सौ परिवार।
चूंकि मैंने ग्राउंड रिपोर्ट वहां से किया है और ये इत्तेफाक देखिए कि मैं दो बार ग्राउंड रिपोर्ट किया, पहली बार और दूसरी बार जिस दिन किया उसी दिन उस पर बुलडोजर चला था। जिस दिन मैं ग्राउंड रिपोर्ट करके वहां से हटा और उसी दिन बुलडोजर चल रहा था, और जिस दिन बुलडोजर चल रहा था उसी दिन हमारे siwan की सांसद महोदय kawita singh जी सदन में उसके लिए आवाज़ भी उठा रही थी। ये इत्तेफाक देखिए
आवाज उठा रही थी, इधर बुलडोजर चल गया,
जी। और मैंने आ, हमारे जो जो हम ग्राउंड रिपोर्ट वहाँ करने जाते थे तो वहाँ के जो युवा खेलते थे वो कहते थे कि सर हम लोगों के लिए इंजीनियरिंग कॉलेज हम लोग कहीं भी पढ़ लेंगे, हम लोग को रोजगार चाहिए, हम तो पटना भी जाके पढ़ लेते हैं, कोटा भी जाके पढ़ लेते हैं, दिल्ली भी पढ़ लेते हैं, लेकिन रोजगार कहाँ मिलेगा। अगर ये रोजगार का साधन है, ये फैक्ट्री है जिसमें बारह सौ परिवार खटता था, जिनका परिवार चल जाता था, अगर ये सही तरीके से इम्प्लीमेंट हो जाता तो हो सकता था कि इसमें बारह हजार लोग आते हैं, तो siwan के लिए एक बड़ा जो है कि विकास का जरिया खुलता और हम लोग को रोजगार भी मिल जाता।
उसको भी खत्म कर दिया।
वो भी खत्म हो गया।
चीनी फैक्ट्री था, उसका क्या हुआ है?
अभी तो चीनी फैक्ट्री था, दो दो यहाँ पे मिलता आपको, दोनों बर्बाद हो गया। आप जाके देखिएगा, चूंकि मैंने दोनों का कवरेज किया है, एक पकवलिया में है मीठा चीनी मिल और आपको एक जो है कि छपरा रोड में है, उसको भी मैंने कवरेज किया है। आज उसको आप कभी आपको मौका मिलेगा तो आप वहाँ जाइएगा और वहाँ जाके देख लीजिएगा कि आज भी जितना बड़ा बड़ा मशीन वहाँ पे है वो सब पड़ा हुआ है, ज्यों का त्यों पड़ा हुआ है। कभी आप जाइएगा जो आपको छपरा रोड में है, तो वहाँ आप जा करके देख के खुद दंग रह जाइएगा, चूँकि मैं अंदर जा करके देखा हूँ, लगभग वो ढाई से तीन आ, मतलब बीघे के अंदर में उसका इंडस्ट्री है वो, आज ज्यों के त्यों अभी बंद किया गया है, जबकि उसमें कितनी मतलब कीमती जो पार्ट्स है वो सब चोरी हो रहा है। वहाँ पे एक अकबर नाम कर का बेचारा पटना का रहने वाला है, वही उसकी देखरेख करता है। उसने कहा कि सर अगर सरकार चाहे तो थोड़ा सा अपना पोटेंशियल खर्च करके और फिर से इसको रीस्टार्ट किया जा सकता है, लेकिन उसके लिए पहल नहीं हो रहा है।
पहल नहीं हो रहा उसके लिए।
दूसरी चीज़ है कि जो आप पकवलिया की बात कर रहे हैं, तो खैर पकवलिया में तो सब कुछ खत्म हो चुका है, बिल्डिंग उसका ईंट तक लोग नोच ले गए हैं, सिर्फ एक लोहा बचा हुआ है, हमको लग रहा है कि वही लगभग बीस पच्चीस क्विंटल का होगा, इसीलिए हालांकि उसको भी लोग मतलब अरी से काटने के चक्कर में है, थोड़ा मोड़ा काट लिए हैं, वो भारी है इसीलिए वो पड़ा हुआ है, बाकी अब इसका नामो निशान मिट गया है, जबकि ये सिर्फ हमारे नेताओं की इच्छा शक्ति की कमी है बस। नहीं तो आपको हम बता दे रहे हैं कि जो चीज़ें siwan में हैं अगर उसका सही तरीके से इस्तेमाल किया गया होता तो siwan आज पूरे बिहार का एक नंबर स्थान रखने वाला जिला होता।
तो अभी महागठबंधन की सरकार बिहार में बनी हुई है और उस महागठबंधन की सरकार की असर क्या है siwan में, और लोग क्या उम्मीद लगा रहे हैं सरकार से, और जो काम होना चाहिए था siwan में पिछले कई वर्षों से हुआ नहीं हुआ, सब पर बात हुआ है। यहाँ के स्थानीय पत्रकार हैं, यस ट्वेंटी फोर नाम से चैनल चलाते हैं, अच्छा काम करते हैं। अगर आप देखते होंगे इनको तो सब्सक्राइब कर लीजिए, नहीं भी देखते हैं तो खोज करके सब्सक्राइब कर लीजिए, भाई अच्छा काम कर रहे हैं। तो बाकी जो इनसे बातचीत हुआ इस पर जो आपका प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में लिखिए।